साल 2019 mumbai के विरार सोसाइटी बच्छराज पैराडाइज में सफाई वालों को नाली में शव के टुकड़े मिले। यह शव के टुकड़े किसके थे? क्या कहानी है इसके पीछे? कैसे एक दोस्त ने अपने ही दोस्त के टुकड़े करके उसे शौचालय में बहा दिया? यह कहानी सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। आज हम आपको सच्ची घटना की पूरी कहानी बताने जा रहे हैं। mumbai के विरार में यह घटना घटी थी। पिंटू शर्मा अपनी पत्नी पूर्णिमा और दो बेटों के साथ वकोला, सांताक्रूज पूर्व में रहते थे और उन्होंने विरार में एक फ्लैट भी किराए पर लिया था। गणेश कोल्हटकर अविवाहित थे और मीरा रोड में एक प्रिंटिंग प्रेस चलाते थे। गणेश कोल्हटकर के शादी की तैयारियां चल रही थी, लेकिन पैसों की कमी थी। गणेश कोल्हटकर ने पिंटू शर्मा से एक लाख उधार लिए। जब उनके पास पैसे आए तो चालीस हजार पिंटू शर्मा को चुका दिए। अब सिर्फ साठ हजार की उधारी बाकी थी। पंद्रह जनवरी 2019 को पिंटू शर्मा ने गणेश कोल्हटकर को विरार के घर मिलने बुलाया। विरार के घर में दोनों की बातचीत शुरू हुई। हंसी मजाक चल रहा था। उसी दौरान लेन देन की बात बीच में आई और दोनों में कहासुनी हुई और उसी कहासुनी में पिंटू शर्मा ने गणेश कोल्हटकर को धक्का मारा। गणेश कोल्हटकर के पीछे दीवार थी। धक्का इतना तेज था कि गणेश कोल्हटकर की उसी वक्त मौत हो गई। गणेश कोल्हटकर की मौत देखकर पिंटू शर्मा डर गया, लेकिन बाद में हत्या को छिपाने की कोशिश में लग गया। उसने मार्केट से हथौड़े, दो छोटे और एक बड़े हैक्सॉ ब्लेड लाया। फिर शव को बाथरूम में लेके गया। फिर उसने उसकी हड्डियों से मांस को अलग कर दिया। उसे लगभग 400 टुकड़ों में काटकर उन्हें शौचालय में बहा दिया और हड्डियों को भयंदर खाड़ी में फेंक दिया। विरार पश्चिम में बच्छराज पैराडाइज के निवासियों द्वारा नाली जाम होने की शिकायत करने के बाद मामले का खुलासा हुआ और मरम्मत के लिए नाली को खोला गया। पुलिस को सूचना मिलने के बाद पुलिस घटनास्थल में पहुंची। पुलिस ने सोसाइटी की सीसीटीवी फुटेज में गणेश और शर्मा को इमारत में प्रवेश करते हुए देखा गया, लेकिन गणेश कोल्हटकर को इमारत से बाहर निकलते हुए नहीं देखा जा सका। उसके बाद पुलिस ने इमारत के सभी बंद फ्लैटों की जांच शुरू की। एक जांच में एक फ्लैट से बहुत बदबू आ रही थी।
जब फ्लैट को खोला गया तब पता चला कि हत्या को अंजाम इसी फ्लैट में दिया होगा। पुलिस ने सोसाइटी से पता किया कि पिंटू शर्मा ने इसे किराए पर लिया था, जिसके बाद शर्मा को गिरफ्तार कर लिया गया। उस पर हत्या और अपराध के सबूतों को गायब करने से संबंधित आईपीसी की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है।